है आप सभी को हमारे YouTube channel J P CLASSES पे। जैसा कि आप लोग जान रहे थे जान रहे हैं कि कक्षा 7 का इतिहास का हम लोग रीड कर रहे हैं और साथ ही साथ प्रश्न आंसर का क्वेश्चन भी करते चले जा रहे हैं। तो आज के सेशन में हम लोग देखेंगे कक्षा 7 का इतिहास का ही chapter 6 अध्याय 6, जिसका नाम है नगर व्यापारी और शिल्पीजन। तो इसका हम लोग क्वेश्चन आंसर यानी प्रश्न आंसर करने वाले हैं। सबसे पहले पाठ्यगत प्रश्न करेंगे, यानी बुक के बीच बीच में जो भी प्रश्न पूछे गए हैं उसका सबसे पहले सवाल आंसर करेंगे। उसके बाद अभ्यास के प्रश्न उत्तर को प्रश्न को सॉल्व करेंगे। तो चलिए बिना देर किए हुए सवाल पे आते हैं। पहला सवाल पूछ रहा है कि आपके मत से लोग तांजावुर को एक महान नगर क्यों मानते थे? चैप्टर में हम लोग पढ़े थे जिसमें एक जगह आया था तांजावुर। तो पूछा जा रहा है कि आपके मत से यानी आपके विचार से वहाँ के जो लोग थे वह तांजावुर शहर को एक महान नगर क्यों मानते थे? तो क्यों मानते थे उसके जानकारियाँ हम लोग आंसर में देखने वाले हैं। तो तांजावुर चोल के राजाओं की राजधानी हुआ करती थी। वर्ष में बारह महीने बहने वाली कावेरी नदी इस सुंदर नगर के पास ही बहती थी। जो तांजावुर शहर था उसके पास कौन सी नदी बहती थी? तो कावेरी नदी बहती थी। इस नगर में सुंदर और भव्य कई ऐतिहासिक इमारतों का निर्माण हो चुका था। जो तांजावुर था उस नगर में क्या हुआ था कि सुंदर और ऐतिहासिक जो भी इमारतें थे उसका निर्माण हो चुका था। इस नगर में मंदिर के अलावा अनेक राजमहल भी थे जिनमें कई मंडप बने हुए थे और जहाँ पे राजा लोग इन मंडपों में अपना दरबार लगाते थे और नगरे उन बाजारों की हलचल से भरा हुआ रहता था। तांजावुर एक मंदिर नगर का भी उदाहरण है क्योंकि यहाँ पे ऐतिहासिक इमारतें बहुत सारी मिलती हैं, मंदिर वगैरह सारी मिलती है, इसलिए इसे तांजावुर को एक मंदिर नगर भी कहा जाता है। मंदिर नगर नगरीकरणीय का एक अत्यंत महत्वपूर्ण प्रतिरूप प्रस्तुत करते हैं। तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन पूछ रहा है कि दूसरा क्वेश्चन पूछ रहा है आपके विचार से इस विधि का प्रविधि का प्रयोग यानी किस विधि का, तो लुप्त मोम तकनीक के क्या क्या लाभ थे? तो लुप्त मोम तकनीक के अंतर्गत सर्वप्रथम मोम की एक प्रतिमा बनाई जाती थी, यानी एक मूर्ति बनाया जाता था और उसे चिकनी मिट्टी से पूरी तरह लीप कर सूखने के लिए छोड़ दिया जाता था। क्या किया जाता था कि सबसे पहले मोम का एक मूर्ति बनाया जाता था और उसे चिकनी मिट्टी से उस पर लीप कर सूखने के लिए छोड़ दिया जाता था और जब वह पूरी तरह से सूख जाती थी तो उसे गर्म किया जाता था और उसके मिट्टी के आवरण में एक छोटा सा छेद होता था और उस छेद के रास्ते सारा पिघला हुआ मोम को बाहर निकाल लिया जाता था और फिर चिकनी मिट्टी से खाली सांचे में उसी छेद के रास्ते पिघली हुई धातु भर दी जाती थी। जब वह धातु ठंडी होकर ठोस हो जाती थी तो चिकनी मिट्टी के आवरण को सावधानीपूर्वक हटा दिया जाता था और इस तरह से इस तकनीक का उपयोग किया जाता था। इस विधि में किसी भी प्रतिमा को सस्ता और सुंदर बनाया जाता था तथा इस प्रतिमा में काफ़ी चमक भी होती थी। प्रतिमा की मिट्टी यानी मूर्ति की मिट्टी और मोम से बने होने के बावजूद भी यह काफ़ी मजबूत हुआ करती थी। तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है कि आज बाजार पर लगने वाले कर यानी जो भी टैक्स है के बारे में कुछ जानकारियाँ प्राप्त करें। इन्हें कौन इकट्ठा करता है और वे किस प्रकार वसूल किए जाते हैं और उनका प्रयोग किस काम के लिए होता है, यह बताना है। तो बाजार में लगने वाले कर बिक्री कर होते हैं। इन्हें सरकार के आयकर विभाग यानी आयकर विभाग के जो भी कर्मचारी होते हैं वह वसूल किया करते हैं और एक कर विक्रेताओं से वसूल किए जाते हैं और इन करों का प्रयोग प्रशासनिक कार्यों, विकास कार्यों और लोक कल्याणकारी कार्यों के लिए किया जाता है। इससे जो भी टैक्स वसूला जाता है, जो भी रकम आते हैं, उसको इन कार्यों में लगाया जाता है। प्रशासनिक कार्यों में, विकास के कार्यों में और कल्याणकारी, लोक कल्याणकारी कार्यों में इन टैक्सों को लगाया जाता है। तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर, आपके विचार से हम्पी नगर, जो हम्पी नगर का बहुत ही रोल था इस चैप्टर में, तो हम्पी नगर किले बंद क्यों था? तो हम्पी नगर विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हुआ करती थी। जो हम्पी नगर था वह विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी होने के कारण सुरक्षा की दृष्टि से इस नगर को किलेबंद किया गया था, जिसे कि यह नगर बाहरी आक्रमण से सुरक्षित रह सके यानी हो सके, इसलिए उसे किलाबंद किया गया था हम्पी नगर को। पांचवा क्वेश्चन है, अंग्रेज और हॉलैंड वासियों ने मसूलीपट्टनम में अपनी बस्तियां बसाने का निर्णय क्यों लिया? मसूलीपट्टनम समुद्र के किनारे बसा हुआ था। पहले यहाँ पर मछुआरे रहते थे, लेकिन धीरे-धीरे व्यापारी लोग भी यहाँ रहने लगे और व्यापारी लोग दूसरे देशों से व्यापार होता रहता था। जो व्यापारी लोग का था वो उनका दूसरे देशों से हमेशा व्यापार होता रहता था और यहाँ पर इंग्लैंड तथा हॉलैंड के निवासी आते जाते रहते थे और यह यहाँ पर रुकते भी थे। इस स्थल पर जहाज़ों के लिए लंगर डालने की व्यवस्था हो गई थी। व्यापारिक सुविधाओं के कारण ही अंग्रेज़ों और हॉलैंड वासियों ने मसूलीपट्टनम में अपनी बस्तियां बसाने का निर्णय लिया था। तो यह कारण था उन लोग इस पे कब्जा करना शुरू करना चाहा था इस कारण से। अब पाठ्यगत प्रश्न पुस्तक से जो भी प्रश्न है उसको हम लोग देखेंगे। पाठ्य पुस्तक से प्रश्न अभ्यास।
इतिहास का है, chapter 6 है। पहला क्वेश्चन बोल रहा है रिक्त स्थानों को पूर्ति करें। पहला में बोल रहा है कि राजेश्वर मंदिर खाली स्थान में बनाया गया था, तो ग्यारहवीं सदी में राजेश्वर मंदिर का निर्माण किया गया था, तो इसमें हो जाएगा ग्यारहवीं सदी। यहाँ पे हम लिख दिए हैं ताकि यहाँ पे दिखे ना, इसलिए नीचे आंसर भी लिख दिए हैं। अजमेर सूफी संत खाली स्थान से संबंधित था, तो अजमेर जो था ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती से संबंधित था। हम्पी खाली स्थान साम्राज्य की राजधानी थी, तो हम्पी किसकी राजधानी थी? विजयनगर की राजधानी थी, जो कि अभी हम लोग ऊपर भी देखें। हॉलैंड वासियों ने आंध्र प्रदेश में खाली स्थान पर अपनी बस्ती बसाई थी, तो कहाँ पर? मसूलीपट्टनम में अपनी बस्ती बसाई थी। तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे आंसर दिया हुआ है। एक मिनट, दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन है कि बताए क्या सही और क्या गलत। बताना है कौन सा सत्य है और कौन सा असत्य है। हम राजराजेश्वर मंदिर के मूर्तिकार स्थापित का नाम एक शिलालेख से जानते हैं, तो इस यह सत्य है। क्या है कि सत्य है, मतलब सही और गलत बताना है, तो यह सही है क्योंकि हम लोग शिलालेख से ही पता चलता है कि राजराजेश्वर मंदिर के मूर्तिकार स्थापित का एक शिलालेख है। सौदागर लोग काफिलों में यात्रा करने की बजाय अकेले यात्रा करना अधिक पसंद करते थे, तो यह गलत है। जो काफिला होता था वह समूह में या, यात्रा किया करते थे, ना कि अकेले। काबुल हथियारों के व्यापार का मुख्य केंद्र था, यह भी गलत है। काबुल हथियारों का व्यापार का मुख्य केंद्र नहीं था। सूरत बंगाल की खाड़ी पर स्थित एक महत्वपूर्ण व्यापारिक पत्तन था, यह भी गलत है। तो शुरू वाला जो फर्स्ट का क है सत्य है, बाकी तीनों असत्य है। Question number three, Thanjavur nagar को जल की आपूर्ति कैसे की जाती थी? जो तांजावुर नगर था उसमें जल की पूर्ति किस प्रकार से की जाती थी? तो तांजावुर नगर को जल की आपूर्ति कुएं और तालाबों द्वारा की जाती थी। अगला क्वेश्चन है चौथा, मद्रास जैसे बड़े नगरों में स्थित ब्लैक टाउन्स में कौन रहता था? तो ब्लैक टाउन्स में भारतीय व्यापारी, शिल्पकार, औद्योगिक मजदूर एवं अन्य क्षेत्रों में काम करने वाले मजबूर मजदूर तथा कर्मचारी रहा करते थे। कहाँ पे? ब्लैक टाउन्स में। अगला है क्वेश्चन नंबर फाइव, आपके विचार से मंदिर के आसपास नगर क्यों विकसित हुए? मतलब वो पूछा जा रहा है कि आपके विचार से मंदिर के आसपास ही नगर क्यों विकसित हुए थे? तो मंदिर के आसपास नगर विकसित होने के कारण निम्नलिखित है। पहला कारण क्या था कि मंदिर के कर्ता धर्ता मंदिर के धन को व्यापार और साहूकारी में लगाते थे। दूसरा था कि धीरे धीरे समय के साथ बड़ी संख्या में पुरोहित, पुजारी, कामगर, शिल्पी, व्यापारी आदि मंदिर तथा उसके दर्शनार्थियों एवं तीर्थयात्रियों की आवश्यकता को पूरा करने के लिए मंदिर के आसपास बसते गए। तीसरा था कि मंदिर के दर्शनार्थी भी दान दक्षिणा दिया करते थे तथा राजा द्वारा भी भूमि एवं धन अनुदान में दिए जाते थे। इससे मंदिर के पुजारियों की आजीविका चलती थी, यानी उनका घर चला करता था। चौथा कारण यह था कि तीर्थयात्रियों तथा पुरोहितों पंडितों को मंदिर प्रशासन द्वारा भोजन कराया जाता था, जिससे मंदिर के पास साधु संत और पुरोहित पंडितों का आवास स्थान बन गया था। तो इस तरह लोग मंदिरों के आसपास नगर विकसित हो गया था इन कारणों से। अगला प्रश्न है छठा, मंदिरों के निर्माण तथा उनके रख रखाव के लिए शिल्पी जन कितने महत्वपूर्ण थे बताना है। तो मंदिरों के निर्माण तथा उनके रख रखाव के लिए शिल्पी जन निम्न कारणों से महत्वपूर्ण थे। पहला कारण है कि मंदिरों के निर्माण के लिए शिल्पी काफ़ी महत्वपूर्ण थे, क्योंकि शिल्पियों में सुनार, कसेरे, लोहार, राजमिस्त्री और बढ़ई शामिल थे। जो शिल्पी जन थे उसमें कौन कौन से थे? सुनार थे, केसर थे, लोहार थे, राजमिस्त्री और बढ़ई भी शामिल थे। शिल्पकार मंदिरों को सुंदर बनाने में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते थे, चूँकि शिल्पकार ही मंदिरों के विभिन्न भागों में का निर्मित किया करते थे, भागों का निर्माण किया करते थे। तीसरा था कि मंदिरों का कलात्मक रूप से सजाने का कार्य शिल्पकार ही किया करते थे। तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा। सातवां प्रश्न है कि लोग दूर दूर के देशों प्रदेशों में सूरत क्यों आते थे? लोग दूर दूर के देशों प्रदेशों से सूरत ही क्यों आते थे? तो सूरत नगर में लोगों लोगों ने के दूर दूर प्रदेश से आने का कारण निम्नलिखित थे। सूरत अगर अरब सागर के तट पर स्थित एक बंदरगाह नगर था, जहां से पश्चिम एशिया के देशों से व्यापार हुआ करता था। दूसरा कारण था कि सूरत को मक्का का प्रस्थान द्वार भी कहा जाता है, क्योंकि बहुत से हज यात्री जहाज से यहीं से रवाना होते थे। तीसरा कारण था कि सूरत शिल्पी उद्योग का प्रमुख केंद्र था, जिससे काफ़ी संख्या में लोगों को रोजगार मिला हुआ करता था। और सूरत एक व्यापारिक नगर भी था, जहां पर कई वस्तुओं के थोक और फुटकर बाजार हुआ करते थे। थोक विक्रेता एवं और रिटेलर विक्रेता भी हुआ करता था। तो इन कारणों से लोग यहाँ पे आते थे, क्योंकि वहाँ पे काम आसानी से मिल जाता था।
अगला है, कलकत्ता जैसे नगरों में शिल्प उत्पादन तंजावुर जैसे नगरों के शिल्प उत्पादन से किस प्रकार भिन्न था? तो तंजावुर कलकत्ता से पहले का विकसित नगर है, इसलिए तंजावुर जैसे नगरों के शिल्प उत्पादन कलकत्ता से पहले शुरू हो गया था। दोनों नगरों के शिल्प उत्पादनों में काफ़ी भिन्नता थी। कलकत्ता में मुख्यतः शिल्प उत्पादन सूती, रेशमी एवं जूट उत्पादन तक ही सीमित हुआ करता था, जबकि तंजावुर में सूती वस्त्रों के अतिरिक्त कांस्य मूर्तियों, धातु के दीपदान, मंदिरों के घंटे, आभूषण आदि का निर्माण बड़े पैमाने पर हुआ करता था, क्योंकि तंजावुर एक मंदिर नगर हुआ करता था और था भी। तो ये कारण थे। तो अगर आपको समझ में ना आया तो वीडियो को फिर से वॉच कर सकते हैं, ताकि हम थोड़ा स्पीड में समझा रहे हैं तो फिर से आप समझ सकते हैं अगर समझ ना आए तो, और comment भी कर सकते हैं। सौदागरों को किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ा था? आपके विचार से क्या आज भी वैसे कुछ समस्याएं बनी हुई है? तो उत्तर हो जाएगा, सौदागरों को निम्नलिखित समस्याओं का सामना करना पड़ा था। पहला था, व्यापारियों को अनेक राज्यों तक जंगलों से होकर गुजरना पड़ता था। जो व्यापारी लोग होते थे उनको अनेक राज्यों तक जाने के लिए जंगलों से होकर गुजरना पड़ता था, इसलिए वे आमतौर पे काफिले बनाकर एक साथ यात्रा किया करते थे, यानी समूह में यात्रा किया करते थे। दूसरा कारण था कि सौदागर अपने हितों की रक्षा के लिए व्यापार संघ, यानी जिसे गिल्ड के नाम से जाना जाता है, बनाते थे, व्यापार संघ बनाते थे, एक कमेटी बनाते थे। तीसरा, उन्हें विभिन्न प्रकार के कर चुकाने पड़ते थे। और चौथा था कि प्राचीन एवं मध्यकाल में यातायात के रूप में बैलगाड़ी, घोड़ा गाड़ी, नावें आदि प्रमुख थे, अर्थात यातायात के साधन भी पर्याप्त मात्रा में नहीं हुआ करते थे। और वर्तमान समय में क्या है कि वर्तमान समय में भी सौदागर को व्यापार संघ बनाने पड़ते हैं, उन्हें विभिन्न कर चुकाने भी पड़ते हैं तथा व्यापार के लिए दूर दूर तक यात्राएं करनी पड़ती है। तो इस तरह से था कुछ chapter 6 का जो कि हमने करा दिया। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो like शेयर comment करना ना भूलें, और हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करें, ताकि आपका एक शेयर किसी का, आपका एक शेयर से किसी का ज़िंदगी बन सकता है। तो आप like करें, comment करें, अगर वीडियो में कुछ कमी आ रहे हैं तो वह भी बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।